हेलो दोस्तों, वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज बात करेंगे जिस अपडेट के बारे में, उसका यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट जो है वो वेट कर रहे थे। तो फाइनली यहाँ पे अपडेट जो है अनाउंस हो चुकी है IBPS institute of banking personnel selection की तरफ से, जिसमें यहाँ पे 6000 से भी ज़्यादा वैकेंसी है। और यहाँ पे अगर आपने ग्रेजुएशन किया है किसी भी फील्ड में तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे फ्रेशर्स के लिए बहुत ही बढ़िया अपडेट है, बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी है। तो इसमें हम बात करेंगे क्या पोस्ट रहेगी। यहाँ पे वैकेंसी मैंने बता दी है, लेकिन कास्ट वाइज जो है वो कैसे ये डिस्ट्रीब्यूट होती है ये वो मैं इस वीडियो में आपको आगे बताऊंगा। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मैंने आपको बता दिया है, लेकिन एज क्राइटेरिया का फॉलो, एज क्राइटेरिया जो है वो इसमें क्या फॉलो होगा, सिलेक्शन किस बेसिस पे होगा, सैलरी आपकी क्या रहने वाली है, एग्जाम जो पैटर्न है, एग्जाम कंटेंट है, सिलेबस है, सेंटर्स है, ये क्या रहने वाले हैं और इसमें अप्लाई कैसे करना है, इन सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पे आपके साथ डिटेल में बात करने वाला हूँ। तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, बीच में से स्किप मत करना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अपडेट है आईबीपीएस की तरफ से सीआरपी क्लर्क्स एक्स वन वी यानी 14, यहाँ पे कॉमन रिक्रूटमेंट प्रोसेस है for the recruitment of clerks in participating banks. Okay, तो यहाँ पे क्लर्क की ये जो है पोस्ट रहने वाली है। अब यहाँ पे इसकी ऑफिशियल वेबसाइट आपको यहाँ पे शो हो जाएगी I B P S dot in. फिर अगर आपको किसी भी तरह की कोई क्वेरी आती है, कोई कंप्लेंट है, तो आप इसमें लॉगिन कर सकते हो, उसकी भी यहाँ पे आपको वेबसाइट प्रोवाइड की गई है। C G R S dot I B P S dot in पे जाके आप यहाँ पे कोई भी आपकी क्वेरी है सॉल्व कर सकते हो, या फिर कोई कंप्लेंट है तो इसमें दर्ज कर सकते हो। ऑनलाइन एग्जामिनेशन यहाँ पे प्रीलिम एंड मेन होगी for the upcoming C R P clerks X one V यानी 14 for recruitment selection of personnel for clerical cadre post in the banks will be conducted by IBPS। तो यहाँ पे टेंटेटिव डेट्स पहले देख लेते हैं कि कौन सी कौन सी डेट्स यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी, कौन सी जो है एग्जाम कब होगी, उसका रिजल्ट कब आएगा वगैरह वगैरह। तो यहाँ पे आपको एक टेबल शो हो रही होगी, इसमें इंपॉर्टेंट डेट्स आपको दे रखी है। तो यहाँ पे आप इसमें फर्स्ट जुलाई से ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई तक इसमें आप अप्लाई कर सकते हो। लास्ट डेट इसकी ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई है और यही डेट आपकी पेमेंट ऑफ फीस और इंटीमेशन चार्जेस की भी रहेगी। अब यहाँ पे जो आपकी पीईटी जो होगी, प्री एग्जामिनेशन टेस्ट, वो 12 अगस्त से लेकर 17 अगस्त तक हो सकती है। फिर आपका यहाँ पे download of prelim, okay, prelim के कॉल लेटर्स का डाउनलोड यहाँ पे अगस्त और प्रीलिम भी अगस्त में होगी। सितंबर अक्टूबर में आपका मेन एग्जाम होगा, आ, ओके, और उसके कॉल लेटर्स आप उस दिन आ, उसी मंथ में आप डाउनलोड कर सकते हो। फिर प्रोविजनल अलॉटमेंट इसमें आपका अप्रैल 2024 को 25 को रहेगा। अब यहाँ पे आपको बोला गया है कि पीईटी जो है वो आपकी ऑनलाइन या फिर फिजिकल मोड में कंडक्ट करवा सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन में अगर आपने ग्रेजुएशन किया है किसी भी फील्ड में तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो।
अब दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे इसमें एज के बारे में, यानी एज क्राइटेरिया यहाँ पे क्या फॉलो हो रहा है तो उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो आपकी एज जो है वो 20 से लेके 28 होनी चाहिए। यहाँ पे आपको की डेट जो है वो प्रोवाइड की गई है सेकेंड जुलाई 1996 से फर्स्ट जुलाई 2004 तक अगर आपका डेट ऑफ बर्थ आता है तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो। अब इसमें जो क्रूशियल डेट है वो फर्स्ट जुलाई 2024 है, तो उस दिन तक आपको अपनी जो एज है वो काउंट करनी है। एज रिलैक्सेशन भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, एस सी एस टी के लिए पाँच साल, O B C N C L के लिए तीन साल, पी डब्ल्यू बी डीज़ के लिए दस साल और भी बहुत सारे इसमें आपको रिलैक्सेशन क्राइटेरिया देखने को मिलेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं और भी चीज़ों के बारे में, जैसे कि एग्ज़ाम पैटर्न जो है वो क्या रहेगा, आपकी यहाँ पे फ़ीस जो है वो क्या रहेगी। तो हम यहाँ पे बात कर लेते हैं पहले फ़ीस के बारे में। तो यहाँ पे जो है आपकी फ़ीस की बात करें तो वन एट हंड्रेड फिफ्टी जो है वो आपकी फ़ीस रहेगी जो बाकी सब के लिए और एक्सक्लूडिंग, ओके। तो यहाँ पे 175 फीस रहेगी S C, S T, P W B D, E S M और डी ई एस एम। तो अगर आप इस कास्ट से बिलोंग करते हो, इन कास्ट से बिलोंग करते हो तो आपको 175 आपको एप्लीकेशन फ़ीस और इंटीमेशन चार्ज जो है वो यहाँ पे पे करना है। और इसके अलावा की जो भी यहाँ पे कैटेगरीज में बिलोंग करते हैं कैंडिडेट्स, उनको यहाँ पे 850 रुपीज़ जो है वो पे करना होगा as a application and intimation charges. अब दोस्तों यहाँ पे देख लेते हैं स्ट्रक्चर ऑफ एग्जाम। तो पहले आपको प्रीलिम एग्जाम जो कि ऑब्जेक्टिव टेस्ट होगा उसका यहाँ पे पैटर्न दिख रहा होगा। इसमें तीन जो है वो सब्जेक्ट्स हैं, English language, numerical ability, reasoning ability, okay. तो मीडियम जो है वो English Language आप इंग्लिश में दे सकते हो, बाकी जो है वो यहाँ पे आपको ऑप्शंस मिलेंगे। नंबर ऑफ क्वेश्चंस इसमें English Language में आपके 30 है, न्यूमेरिकल एबिलिटी में 35 और Reasoning Ability में भी 35, यानी टोटल यहाँ पे 100 क्वेश्चंस 100 मार्क्स के पूछे जाएंगे। हर एक क्वेश्चन यहाँ पे 1 मार्क का रहेगा। टाइम जो है वो आपका English Language तीनों के लिए यहाँ पे 20-20 मिनट्स हैं, यानी पूरे 100 क्वेश्चंस को अटेंड करने के लिए आपको यहाँ पे 60 मिनट्स मिलेंगे। अच्छा, अब बात करते हैं इसकी जो मेन एग्जाम रहेगी, ऑब्जेक्टिव टेस्ट रहेगा, जिसमें आपको चार सब्जेक्ट देखने को मिलेंगे, general financial awareness, general English, reasoning ability and computer aptitude, और इसके अलावा यहाँ पे आपको Quantitative Aptitude भी देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे जो जनरल इंग्लिश का जो सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट है इसमें आपको इंग्लिश जो लैंग्वेज है उसी में दे सकते हो, बाकी में आपको ऑप्शन यहाँ पे दिख जाएंगे। तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट या फिर ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन है वहाँ पे जाके बहुत सारे आपको जो लैंग्वेज के अलग-अलग रीजन में, अलग-अलग स्टेट में आपको ऑप्शंस मिलेंगे कि कौन सी लैंग्वेज आप, आप देना चाहते हो, ओके, किसमें आप कंफर्टेबल हो तो आप दे सकते हो। नंबर ऑफ क्वेश्चंस यहाँ पे चारों में आपको दिख रहा होगा कि 50 क्वेश्चंस General Awareness से है, 40 जनरल इंग्लिश से, 50 रीजनिंग से और क्वांटिटेटिव से, एप्टीट्यूड से यहाँ पे आपको 50। तो यहाँ पे जो है टोटल क्वेश्चंस होते हैं 190 क्वेश्चंस, ओके, और मार्क्स आपके होते हैं 200।
तो यहाँ पे जो है जो रीजनिंग के क्वेश्चन है यहाँ पे 50 क्वेश्चन है जो कि 60 मार्क्स के पूछे जाएंगे, यानी टोटल यहाँ पे 190 क्वेश्चंस 200 मार्क्स के पूछे जाएंगे। तो पहले दो सब्जेक्ट है उनके लिए आपको 35 35 मिनट्स मिलेंगे और बाकी के जो दो सब्जेक्ट्स हैं उनके लिए 45 45 मिनट्स आपको मिलेंगे। तो सभी सब्जेक्ट के लिए यहाँ पे आपको अलग अलग टाइम मिलेगा। टोटल यहाँ पे आपको 160 मिनट्स मिलेंगे। तो ये इसका मेन एग्जाम का जो पैटर्न है वो ये था। तो दोनों के आप स्क्रीनशॉट जो है वो ले लेना। अब यहाँ पे दोस्तों आपने जैसा कि देखा यहाँ पे जो भी सब्जेक्ट्स हैं, तो अगर आप इसकी प्रिपरेशन करना चाहते हो, उसको इजी बनाना चाहते हो, उसको क्रैक करना चाहते हो, तो यहाँ पे आप अगर आप दूसरी भी गवर्नमेंट एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप Ultimate Combo मटेरियल में एनरोल कर सकते हो, जिसमें आपको ऑल इन वन नोट्स और इसके अलावा तैयारी का बूस्टर दोनों मिलेगा। अब यह आपको हेल्प करेगा सभी तरह के गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए। अब आप, आपको जो है वो इसमें क्या क्या मिल जाने वाला है, इसमें नोट्स भी मिलेंगे, वीडियो लेक्चर्स भी मिलेंगे और प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो दोस्तों इसकी लिंक जो है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पे जाके आप इसमें एनरोल कर सकते हो। और इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन की लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से जाके आप इसकी फुल डिटेल्स, इंस्ट्रक्शंस, गाइडलाइंस और वगैरह जो है वो आप ले सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे और भी चीज़ों के बारे में, जैसे कि क्या डॉक्यूमेंट जो है वो आपको यहाँ पे जो है अपलोड करने होंगे, तो उसके बारे में यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको लिस्ट जो है वो शो हो जाएगी, list of documents to be produce at the time of joining या फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। तो पूरी लिस्ट आपको यहाँ पे शो हो जाएगी। तो ये सब डॉक्यूमेंट्स आपको जो है वो सबमिट करने होंगे एट द टाइम ऑफ जब आपकी ज्वाइनिंग होगी तब। Okay, the following documents in original and self attested photocopies in support of the candidates eligibility and identity are to be invariably submitted at the time of joining या फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। तो ये सब डॉक्यूमेंट्स जो है वो आपको सबमिट करने पड़ेंगे आपकी जब ज्वाइनिंग होगी या फिर जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का जो प्रोसेस होगा उसके दौरान। अब इसके अलावा हम बात करेंगे यहाँ पे कि इसमें अप्लाई कैसे करना है। ओके, उससे पहले यहाँ पे देख लेते हैं कि सैलरी जो है वो आपको यहाँ पे क्या मिल जाएगी। तो सैलरी की बात करें तो बेसिक पे आपको 19,900 मिल जाएगा और यहाँ पे जो H R A, D A, T A मिला के आपको बत्तीस हज़ार के करीब आपको यहाँ पे सैलरी मिल जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पे बहुत ही अच्छा यहाँ पे सैलरी जो है वो आपको मिल जाने वाली है। अब दोस्तों बात करेंगे यहाँ पे कि इसमें H C A how to apply, okay, apply कैसे करना है। तो यहाँ पे आपको प्रोसीजर फॉर अप्लाइंग ऑनलाइन, तो आपको आई बी पी एस की वेबसाइट पे चले जाना है, I B P S dot in पे जाके आपको home page, click on the home page to open the link C R P clerks and then click on the option, यहाँ पे आपको मिल जाएगा click here to apply online for C R P clerks.
फिर पोस्ट आपकी होगी C R P clerks X I V यानी 14 to open the online application form. फिर आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो खुल जाएगा। फिर उसमें आपको न्यू रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। फिर आपको कुछ बेसिक डिटेल्स जो है वो फिल करनी पड़ेगी, कुछ डॉक्यूमेंट्स जो है वो आपको यहाँ पे अपलोड करने पड़ेंगे, जिसकी लिस्ट यहाँ पे आपको शो हो जाएगी। फिर जिस पोस्ट अगर सॉरी यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट करना पड़ेगा कुछ, और आपकी जो ईमेल आईडी है valid and active email ID और मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको डालने पड़ेंगे, और यहाँ पे आपका सबमिट का बटन आपको दिख जाएगा और यहाँ पे आपको पेमेंट जो भी फीस होगा वो आपको पेमेंट करनी है और आपका यहाँ पे एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा। तो दोस्तों ये पूरा अगर आप इसका पूरा प्रोसेस जो है वो जानना चाहते हो तो इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जाके कर सकते, आपको मालूम हो जाएगा। अब यहाँ पे और भी चीज़ें हैं कि अगर आपको पे करना है फीस पेमेंट यहाँ पे आपको किस किस से हो सकती है, तो डेबिट कार्ड्स जिसमें RuPay, Visa, Mastercard, Maestro, credit cards, internet banking, IMPS, cash cards, फिर मोबाइल वैलेट्स, यूपीआई वगैरह से आप इसमें पेमेंट कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पे बात कर लेते हैं कुछ एग्जामिनेशन सेंटर्स के बारे में कि यहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर्स जो है वो क्या रहेंगे। तो यहाँ पे आपको लिस्ट शो हो जाएगी और इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन से भी आप यहाँ पे डिटेल में जो आपके सेंटर्स हैं वो आप मालूम कर सकते हैं। तो दोस्तों ये पूरा अपडेट जो है इसके रिगार्डिंग हमने इस वीडियो को बनाया था। आई होप कि यहाँ पे आपको सब कुछ चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अगर फिर भी यहाँ पे अगर आपको कुछ क्वेरी आती है तो कमेंट सेक्शन में आके कमेंट कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर से कर देना, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर देना जो इसके लिए एलिजिबल है। और अगर आप हमारे इस चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो यहाँ पे आप सब्सक्राइब भी कर लेना। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।